हेलो दोस्तों, welcome to GATE ACADEMY. So मैं आपके सामने रखने वाला हूं ईएसई का NON-TECH PAPER। जैसे आप सभी को पता होगा, अगर आप इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं तो आपको प्री में दो पेपर देने रहेंगे। प्रीलिम्स जो एग्जाम होते हैं उसमें दो एग्जाम्स देने होंगे और दो पेपर में एक होता है आपका NON-TECH PAPER और एक होता है टेक्निकल, ठीक है। और टेक्निकल पेपर ठीक है, अगर आप गेट का प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपका टेक्निकल अच्छा है और थोड़ा सा उसमें एडिशन करेंगे तो टेक्निकल आप बहुत बेहतर कर सकते हैं। NON-TECH की अगर मैं बात करूं तो 200 नंबर का ये पेपर होने वाला है, 100 क्वेश्चंस आते हैं और वो जो 100 क्वेश्चंस हैं उसमें अगर आप 50 और 55%, मतलब अगर मैं बात करूं 100 क्वेश्चन में 50 से 55 क्वेश्चन सही कर लेते हैं ओवरऑल, मतलब 110 नंबर के करीब भी ले आते हैं और टेक्निकल थोड़ा सा अच्छा कर लेंगे तो आपका प्री क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। और उससे बेहतर करेंगे तो मेंस में भी हेल्प हो जाएगा, इंटरव्यू में भी हेल्प हो जाएगा। सो तैयारी थोड़ा सा इनपुट देने पे, थोड़ा सा बेहतर इनपुट देने पे आपकी तैयारी इस तरीके से रख सकते हो आप कि आप ये एग्जाम क्रैक कर सकते हैं। और उस तैयारी में जो सबसे बड़ा रोल अदा करता है वो होता है NON-TECH सब्जेक्ट। अगर मैं बात करूं जितने इंजीनियर्स हैं जो गेट का प्रिपरेशन कर रहे हैं वो नॉर्मली ईएसई का फॉर्म भरते हैं और ईएसई का फॉर्म भरते हैं तो उनका टेक्निकल एक, अ, लिमिट तक अगर मैं बात करूं सबका टेक्निकल नॉर्मल होता ही है कि वो उतना कवर कर लेंगे। वो जो बाजी मारते हैं वो NON-TECH पोर्शन में बाजी मारते हैं। सो NON-TECH आपको बेहतर करना चाहिए और NON-TECH में लिमिटेड सब्जेक्ट्स हैं, सिलेबस एटमोस्ट क्लियर नहीं है। एकदम आपको बता देता हूं मैं कि सिलेबस यूपीएससी के द्वारा क्लियर नहीं है। उन्होंने बोला है कि जो आप इंजीनियरिंग में पढ़ते हैं वही चीजें हम पूछेंगे और उसी तरीके के सवाल आते हैं। अगर मैं बात करूं तो पिछले 5-6 सालों में जो रुझान आया है पेपर का, सो उसी के हिसाब से सिलेबस डिसाइड किया जाता है, उसी क्वेश्चंस के हिसाब से, अ, पढ़ाई की जाती है और वैसा ही हमारा कोर्स डिजाइन किया गया है। और, अ, इस बात का तो मैं जरूर, अ, गारंटी लूंगा कि उसमें से अगर आप पढ़ाई करते हैं, पूरे सब्जेक्ट को प्रॉपर पढ़ाई करते हैं, सो आप आराम से 55 टू 60% मार्क्स ला ही सकते हैं पेपर में, ठीक है ना, आराम से ला सकते हैं प्रॉपर अगर आप पढ़ाई करते हैं तो। जैसे कि मेरे सामने, अ, मेरे साथ एक पेपर है, अ, ईएसई 2022 प्री का, ठीक है ना, अभी जो 2022 में प्रीलिम्स हुए उसके पेपर हैं, तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन अगर मैं बात करूंगा, in general which one of the following is not, not included in the list of parts of the bill, uh, parts और the bill of materials in an engineering drawing sheet, ठीक। सो एक आपका ये जो सवाल है, ये जो सवाल है ये आपका क्या है, इंजीनियरिंग एप्टीट्यूड का सवाल है।
अगर मैं बात करूं सो बिल ऑफ मटेरियल या ड्राइंग शीट, दोनों जो चीजें हैं ना वो आप पढ़ते हैं किसमें, एक तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट वाला हिस्सा में आप पढ़ लेते हैं और दूसरा आपके इंजीनियरिंग ड्राइंग में पढ़ते हैं, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। जैसे ये देखिए, continuous thin with zig zags lines are generally used to represent, ये आपका कौन सा इंजीनियरिंग ड्राइंग का हिस्सा है जो आप फर्स्ट ईयर में पढ़ते हैं। सो, वही सारी चीजें आपको कवर करनी रहेंगी, जैसे कि इंजीनियरिंग ड्राइंग हो गया आपका, आपका एनवायरनमेंट हो गया, आपका एथिक्स हो गया, आपका प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, क्वालिटी कंट्रोल। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो material science, mathematics, aptitude, ICT. So ये सब्जेक्ट्स हैं जो आपको कवर करने हैं। और प्रॉपर तरीके से अगर जो पढ़ाया गया है हमारे कोर्स में, जो नॉन टेक कोर्स में है, अगर उसको आप कवर करते हैं तो आप इस सब्जेक्ट में आराम से स्कोर कर सकते हैं। हर एक सब्जेक्ट में 10 सब्जेक्ट डिवाइड किया गया है और 10 सब्जेक्ट में से पूरे सब्जेक्ट में से क्वेश्चंस आने वाला है, ठीक है। और अगर मैं बात करूं वो सब्जेक्ट्स को आप प्रिपेयर करते हैं, 9 सब्जेक्ट्स तो स्टैटिक पोर्शन है, एक करंट अफेयर्स है। सो मैं 9 सब्जेक्ट पे बात करूंगा जो कि स्टैटिक है। क्या होता है, करंट अफेयर्स को आप डायनेमिक हिस्सा में डालने वाले हो, डायनेमिक पोर्शन में, पोर्शन में डालने वाले हो। क्यों? क्योंकि वो कंटिन्यूअसली आपका चेंज होने वाला है, उसको आपको सार दसार तैयार करना पड़ेगा अलग से, वो चेंज होते रहेगा ना भाई, आज कल परसों, इस तरीके से। लेकिन अगर मैंने कहा इंजीनियरिंग ड्राइंग में ये जो कॉन्सेप्ट है, अगर ये continuous thin with zig zag lines are generally used to represent, so ये फिक्स है, सो ये स्टैटिक पोर्शन है। सो ऐसी चीजों को आपको तैयार करना चाहिए और यहां से नंबर स्कोर करना फिर आसान हो जाता है, क्योंकि अगर आप स्टैटिक पोर्शन को पढ़ते हो तो उसको आप रिवीजन करके बहुत आसानी से आप याद रख सकते हैं। सो 9 सब्जेक्ट आपका स्टैटिक पोर्शन से रिलेट करता है, ठीक है, ऑलमोस्ट 9 सब्जेक्ट्स, और इस पे आप स्कोर कर सकते हैं आसानी से। और इसके लिए आपको नॉन टेक जो पेपर्स हैं, जो नॉन टेक सब्जेक्ट्स हैं, जो इंजीनियरिंग एप्टीट्यूड के सब्जेक्ट्स हैं, वो पढ़ना चाहिए। अगर मैं बात करूं आपसे कि ये जो पेपर है 200 नंबर में आप सही से स्कोर कर लिए दोस्त, और जो टेक वाला पेपर है उसमें एवरेज जो नॉर्मली स्टूडेंट करते हैं, क्योंकि ऑलमोस्ट जितने गेट का प्रिपरेशन करते हैं वो उस पर स्कोर करके आते हैं ईएससी के टेक्निकल हिस्सा में, नॉन टेक खा जाता है। नॉन टेक बेहतर कर लिए और टेक आपका बेहतर होने ही वाला है, मान के चलिए। थोड़ा सा उस पर इनपुट देना है, ऐसा नहीं है कि ओवर कॉन्फिडेंस में जाना है, लेकिन बेहतर होगा, पता है मुझे, अनुभव, ठीक है ना। सो आप टेक्निकल बेहतर कर लेंगे, नॉन टेक में थोड़ा सा एफर्ट दे देंगे तो आपका प्री आराम से क्लियर हो जाता है, और सही से एफर्ट दे देंगे दोनों हिस्से में, सो आप pre mains even though interview भी क्लियर करके आएंगे।
ईएससी आपके हाथ में आने वाला है। क्योंकि क्या होता है कि कहीं ना कहीं आ, मैं ये तो मानता हूँ कि अभी ईएससी का जो क्रेज है वो पहले से बहुत कम हुआ है। सो, कहीं ना कहीं ये अपॉर्चुनिटी भी क्रिएट करता है। क्या अपॉर्चुनिटी क्रिएट करता है कि कंपटीशन रिड्यूस हुआ तो आपके चांसेस बढ़ते हैं, है ना। तो खैर ज़्यादा लोग अगर सोचेंगे तो फिर से कंपटीशन तो आएगा ही आएगा, और मुझे लगता है कि उसमें फेयर चांस है यार। आपको अगर जॉब लेना है तो आपके लिए एक ही पोस्ट काफ़ी है, तो लगा दीजिए जान, है ना, मौका है। और इसको आप जो नॉन टेक वाला हिस्सा है उसको आप कंप्लीट कर सकते हैं। अच्छा, मैं नॉन टेक का पेपर दिखा रहा था, तो ये नॉन टेक का पेपर देख लीजिए। इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। Which one of the following method is used when the non iso non isometric lines. फिर से ये किसका क्वेश्चन है? इंजीनियरिंग ड्राइंग का। सो आप देख सकते हैं ये इंजीनियरिंग, ये भी इंजीनियरिंग ड्राइंग का क्वेश्चन है, है ना। ये आपका एक पैटर्न है यूपीएससी का, जब भी वो ऑब्जेक्टिव पेपर देता है सो ये स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू वाला भी क्वेश्चंस वो जरूर देता है, है ना। तो ये सारी बातें, ये मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं, मीन वैल्यू थ्योरम, है ना, ये आपका what is the length curve, ये आपका आइगन वैल्यू, तो ये आपके मैट्राइसेस के क्वेश्चंस दिख रहे हैं। सो ये आपके मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस, इतने सारे मैथमेटिक्स के क्वेश्चन, अगर आप गेट का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मैथमेटिक्स आपका बिल्कुल प्रिपेयर रहना चाहिए, है ना। तो ये हिस्सा आपका क्या है कि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आप आराम से कर सकते हैं। ये देखिए आपके एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस दिख रहे हैं, है ना। सो थोड़ा सा जान लगाओगे ना दोस्त, सो इसमें बेहतर कर सकते हैं। होता क्या है कि लोग ना टेक्निकल में फोकस करते हैं, नो डाउट फोकस करना ही है, लेकिन नॉन टेक में थोड़ा सा एफर्ट यार, अगर आप 30% एफर्ट इसमें देते हैं नॉन टेक में, 70% एफर्ट आप टेक्निकल में देते हैं, तब भी आपका पेपर क्लियर होने वाला है। और इसमें मदद करेगा ये कोर्स, ऑब्वियसली ये पेड कोर्स है, है ना, जिसके लिए आप जा सकते हैं। और अगर मैं बात करूं उस पेड कोर्स का, तो ये प्राइस है जो कि बहुत ही कम प्राइस है, आप देख सकते हैं, है ना। सॉरी किधर गया, हाँ ये, सो ये प्राइस है, आप देख सकते हैं, बहुत ही कम प्राइस है, लिमिटेड मैं बोल सकता हूं। और ये जो ऑफर है ये 16 जून तक का है, तो जल्दी से अपना कोर्स बुक कीजिए। अगर आप नए स्टूडेंट हैं, GATE ACADEMY का कोई भी फुल कोर्स यूज नहीं किए हो आज तक, आज तक GATE ACADEMY का कोई भी फुल कोर्स यूज नहीं किए हो, सो आपके लिए ये ऑफर रहने वाला है, ठीक। अगर जीडी लेते हैं तो साढ़े तीन हज़ार का है, अगर वीओडी लेते हैं तो चार हज़ार में ये कोर्स मिलने वाला है, इंक्लूडिंग जीएसटी है ना ये प्राइसेस। और अगर आप पेन ड्राइव लेते हैं तो ये आपका साढ़े आठ हज़ार का मिलेगा। और इस पे क्या है, आपको एक पेन ड्राइव भेजा जाएगा और साथ के साथ आपको वर्कबुक भी भेजा जाएगा हार्ड कॉपी। बाकी में आपको जो वर्कबुक मिलेंगे वो सॉफ्ट कॉपी प्लस आपको वीडियोस लेक्चर्स मिलने वाले हैं साढ़े तीन हज़ार और चार हज़ार जीडी और वीओडी में आप देख सकते हैं। सिमिलरली अगर मैं बात करूं, आप अगर GATE ACADEMY के एग्जिस्टिंग स्टूडेंट हैं या एक्स GATE ACADEMY के फुल कोर्स स्टूडेंट हैं, सो आपको पंद्रह सौ रुपये में मात्र तो प्रिपरेशन कर रहे हैं, टेक्निकल ऑलरेडी प्रिपेयर्ड है, तो पंद्रह सौ रुपए देके ये कोर्स अपना बुक कर लो यार। दो हजार रुपए मात्र वीओडी और पेन ड्राइव आपका साढ़े छह हजार रुपए। जैसा कि मैंने पेन ड्राइव के लिए आपको मेंशन किया था, आपको पेन ड्राइव जाएगा, इसमें हार्ड कॉपीज मिलेंगे, है ना। सो ये इसीलिए थोड़ा सा कॉस्टली आपको दिख रहा है, लेकिन आप यार डेढ़ हजार रुपए में कोर्स। और वैलिडिटी, इंपॉर्टेंट पार्ट, वैलिडिटी तीन सौ पैंसठ दिन का आपको मिलने वाला है, थ्री सिक्सटी फाइव डेज की वैलिडिटी रहने वाली है इस कोर्स में। सो अभी बुक करें अपना कोर्स। और मैं यही कहूंगा कि अगर आप टेक्निकल का प्रिपरेशन कर लिए हैं सो टेक्निकल पे ध्यान देना है, सेवेंटी परसेंट अपने टेक्निकल पे ही फोकस रखो, थर्टी परसेंट आप नॉन टेक पे देना शुरू करो। इसका जो नोटिफिकेशन है ई एस ई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का, वो आने वाला है सितंबर में। सितंबर में इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा और एग्जाम होगा उन्नीस फरवरी दो हज़ार तेईस को, मतलब गेट एग्जाम के जस्ट बाद। सो नॉन टेक आपको पैरेलली तैयार करके रखना पड़ेगा अगर आप दो हज़ार तेईस का पेपर बेहतर परफॉर्म करना चाहते हैं तो। ठीक है, चलो फिर अभी के लिए इतना ही। ऑल द बेस्ट दोस्तों। अगर आपको लगता है वर्थ इट है तो बिल्कुल आप जाइए इस कोर्स के लिए, है ना। और मुझे यकीन मानिए, आपकी जगह मैं रहता तो ये चीज़, ये अपॉर्चुनिटी मैं मिस नहीं करता। Okay, thank you, thank you so much.